किसान भाइयों नमस्कार। आज हम आए हैं बदायूं में और ये देख सकते हैं हमारे सामने जो है KSD का बहुत ज़्यादा स्टॉक है। स्टॉक उसी चीज़ का होता है दोस्तों जिसकी जो है डिमांड है। तो बदायूं में किस जगह आपको आना है सबसे पहले भैया से जानकारी लेंगे।
नमस्कार किसान भाइयों, राम राम और स्वागत है आपका।
जी।
मेरी फर्म का नाम है M R agro enterprises, Bilsi road, Bisauli, Badaun.
अच्छा अच्छा।
जी
जी भैया। तो भैया आप थोड़ा सा किसान भाइयों को ये बता दो अपना जो ये रोटावेटर है KSD इसके बारे में ख़ास बात बताओ।
जी
और इसमें जो है दो कलर हैं जैसे एक तो ये रेड कलर है और एक ये कलर है।
जी, एक ये है, एक ये है, बिल्कुल।
तो इनके दोनों के बारे में ये बताओ कि इसमें क्या फ़र्क है और इसमें ऐसा क्या है KSD रोटावेटर में जो लोग और रोटावेटर को छोड़कर आपका ख़रीदते
कलर की बात करूँ तो कलर हमारे दोनों ही भट्टी पेंट, पावर कोडेड पेंट है, शॉर्ट ब्लास्ट पेंट है दोनों ही।
जी।
चाहे आप येलो येलो ब्लैक ले लें, चाहे रेड ले लें, पेंट दोनों बढ़िया हैं, कोई भी पेंट हमारा पपड़ी बन के नहीं उछलने का।
जी।
और बाकी अब हमारी कंपनी ने ये भी सिस्टम कर दिया, नई डिजाइन आ गई है शक्तिमान मॉडल वाली है।
अच्छा ये वाली नीचे की।
ये ये डस्ट कवर लग के आ रहा है, पहले ये नहीं आता था, ऐसे ही आता था, ये कर दिया।
ठीक।
बाकी ब्लेड है इसमें, वो भी बोरॉन स्टील KSD का लगा हुआ है हमारे रोटावेटर में।
जी।
पैंतीस हॉर्स पावर किसी भी ट्रैक्टर से हमारा सात फीट का रोटावेटर किसान भाई चला सकते हैं बिना किसी लोड के,
अच्छा मतलब पैंतीस एच का ट्रैक्टर भी अब आसानी से खींच सकता है।
आसानी से।
जी तो भैया थोड़ा सा आप ये बता दो कि इसमें जो ब्लेड हैं तो ब्लेड कितने कितने ब्लेड का रोटावेटर है अपने पास में?
जी, ब्लेड सात फीट में तीन मॉडल आते हैं, अड़तालीस ब्लेड, चौवन ब्लेड और फिर एक आता है जेरोवेटर साठ ब्लेड।
अच्छा साठ ब्लेड वाला।
जी,
तो जायोवेर रोटावेटर में और रोटावेटर में क्या फ़र्क है जी?
जेरोवेटर में रोटावेटर में सबसे पहले तो ब्लेड का ही अंतर है।
जी।
जेरोवेटर गहराई कम लेता है, मिट्टी थोड़ी बारीक कर देता है।
जी।
रोटावेटर गहराई ज़्यादा लेता है, मिट्टी थोड़ी उसके मुकाबले कम बारीक करता है।
मतलब रोटावेटर जो है थोड़ी सी गहराई ज़्यादा लेता है।
जी
जायरोवेटर ब्लेड ज़्यादा होने की वजह से गहराई कम लेगा।
जी, बाकी जो किसान भाई हैं उनका पैंतीस से उनतालीस हॉर्स पावर का जो ट्रैक्टर है वो अड़तालीस ब्लेड ही चलाएं तो ज़्यादा सही है।
मतलब अड़तालीस का जो है बिल्कुल सफिशेंट है किसानों के हिसाब से।
अड़तालीस का बिल बिल्कुल कोई कंप्लेंट नहीं आने की, घास में चलाओ, मोटी मिट्टी में चलाओ, मूड़े में चलाओ, कैसे में भी चलाओ,
अच्छा तो भैया आप ये बताओ जैसे किसान भाई ने आपसे रोटावेटर खरीद लिया और उसमें किसी भी बात की कोई दिक्कत आ जा तो इसमें गारंटी वारंटी कितनी होगी?
बिल्कुल कोई भी दिक्कत। अगर रोटावेटर गया, ठीक है, किसान भाई ने लिया, एक साल तक किसान भाई से चवन्नी नहीं ली जाएगी, फ्री में सही होगा। हाँ, कोई भी पार्ट टूटे, गेयर बक्सा अगर हमारा फट जाएगा, हम नया गेयर बक्सा लगा देंगे, पुराना अपना ले लेंगे।
अच्छा अगर कोई भी पार्ट्स टूट जा एक साल तक।
एक साल तक गरारी हमारी टूट जाएगी, पुरानी गरारी ले लेंगे।
तो मतलब ये गरारी है जी इसमें तीन चैन वैन का कोई सिस्टम नहीं।
इसमें हाँ चैन वैन का कोई सिस्टम नहीं है, तेरह तेईस का गेयर बॉक्स है रोटावेटर का, जो कि जल्दी से हीटिंग नहीं पकड़ता है, ना ही कोई दिक्कत आती है रोटावेटर में।
जी ठीक है। ठीक है ठीक है ठीक है। भाई देख सकते हैं और यहाँ पे जो है काफ़ी स्टॉक इनके पास में रखा हुआ है।
अब स्टॉक तो मजबूरी में करना पड़ा है। पिछले साल क्या हुआ था, कुछ किसान भाई नाराज़ हो गए थे।
जी जी जी। जी।
शॉप पे हुआ क्या, पाँच पाँच पीस जा रहे हैं, गाड़ी आई एक दिन में पाँच पीस चले गए, किसान हो गए ज़्यादा, माल हम दे नहीं पाए। मार्केट में फिर दूसरा देख रहे हैं, बोल रहे हैं भैया आपकी ये बात ठीक नहीं है, बुला के बिठा लिया आपने, माल नहीं दे पा रहे हैं।
जी।
कुछ कहीं ना कहीं कंपनी से भी थोड़ी दिक्कतें रही थी, कुछ मशीनों में कोई दिक्कत आ गई थी, तो इसलिए माल की शॉर्टेज रही थी।
जी जी जी।
लेकिन इस बार स्टॉक हमारे महल साहब हैं वहाँ पे मेरठ में, उनके पास भी पर्याप्त स्टॉक है, कंपनी में भी पर्याप्त स्टॉक है, हमारे पास भी है, कोई भी दिक्कत नहीं होने की।
ठीक है। तो भैया आप एक छोटी सी बात और बताओ, जैसे किसान भाई खरीद रहे हैं, कुछ लोग जो हैं रोटावेटर तो दे देते हैं और किसान भाइयों को सब्सिडी वगैरह नहीं मिलती, तो इसकी क्या मतलब ख़ास बात है, क्यों नहीं उन्हें मिलती और क्यों मिलनी चाहिए?
बिल्कुल। हुआ क्या था इस साल, जैसे हमने जो रूटर बेचे थे, हुआ क्या था, गवर्नमेंट की पॉलिसी चेंज हो गई।
जी। जी।
पहले जो रूटर हमारा था बिना लेजर कटिंग था, तो सब्सिडी इस बार नहीं हो पाई उन पर।
ठीक है। जी।
अब जो सब्सिडी हो रही है वो केवल लेजर कटिंग पे हो रही है।
तो
पहले जो सब्सिडी होती थी किसानों के लिए वो बिना लेजर कटिंग पे होती थी।
जी।
हमारा लेजर कटिंग भी है, सब्सिडी में अप्रूव्ड भी है, और टोकन निकालने की हमारी सौ परसेंट कोशिश रहती है कि ना उनसे कोई चार्ज लिया जाएगा किसी प्रकार का किसान से कि हम टोकन आपका निकालेंगे, ये फीस जमा करो, वो फीस जमा करो, वहाँ भागो वहाँ भागो, कहीं कुछ नहीं।
जी।
जब साइड खुलेगी तब हमारी कोशिश ये रहेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा किसानों को लाभ हो।
जी।
और हमारे पास ये तो है ही है, लेजर लेवलर किसान लेना चाहें, लेजर लेवलर भी कम रेटों में हमारे यहाँ उपलब्ध है, स्पेक्ट्रा भी है, सेलिक भी है, टॉप कॉन भी है।
जी। अच्छा, मतलब आपके पास में जो है।
जी।
अच्छा, तो रोटावेटर आप इसके KSD के बेच रहे हैं किसी और कंपनी के भी?
नहीं, रूटावेटर ओनली KSD तीन साल हो गए आज तक, तो तीन साल से किसी भी रूटर में कोई शिकायत नहीं आई है।
जी।
शिकायत आई है तो किसी रूटर में आ गई ब्लेड की, ब्लेड टूट गया।
जी।
ब्लेड टूटने का कारण है कहीं पत्थर आ गया, ईंट आ गया, ब्लेड टूट गया। किसान भाई टूटा ब्लेड दे जाओ, नया ब्लेड शॉप से आके ले जाओ, किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं लिया जाए, कुछ नहीं लिया जाए, बिल्कुल नहीं।
अच्छा, मतलब उससे कोई अलग पैसा का खर्चा कुछ नहीं।
और पहली बात यह, अगर रूटर में साली इसमें कंप्लेंट होती तो मैं ये रूटर हटा देता अब तक।
जी। अच्छा, मतलब आप जैसे आजमा रहे हो तो किसानों का जो रेस्पॉन्स आ रहा है इसकी तरफ से अच्छा आ रहा है।
बिल्कुल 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 अच्छा आ रहा है, किसी रूटर में कोई फॉल्ट नहीं है, ना गियर बॉक्स में, ना सील में, ना बैरिंग में।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो भैया आप किसान भाइयों को थोड़ा सा ये बता दो कि मतलब जैसा किसानों को आना है तो वो आपकी जो एक्चुअल लोकेशन है वो क्या पड़ेगी, दोबारा से रिपीट कर दो एक बार।
जी। वो बिसौली है, डिस्ट्रिक्ट बदायूं में।
जी।
जो भी किसान भाई आना चाहें शॉप पे आ सकते हैं। बिलसी रोड जियो ऑफिस के जियो ऑफिस के जस्ट बराबर में मेरा शॉप है, एम आर एग्रो एंटरप्राइजेज नाम से।
जी।
अगर किसान भाई नहीं भी आना चाहें किसी कारणवश, तो किसान भाई केवल कॉल करें, चौबीस घंटे के अंदर अंदर उनके घर रोटावेटर होगा।
ठीक।
सुबह को फ़ोन करोगे शाम को, शाम को फ़ोन करोगे सुबह।
जी जी जी।
रोटावेटर होम डिलीवरी होगा इनके
मतलब आप वीडियो में बोल रहे हो कभी मतलब ऐसा हो जा कभी आप कोई किसान भाई आपसे रूटर खरीद के ले जा और उसमें कोई कंप्लेंट आ जा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
देखो ये बात आप वीडियो में बोल रहे हो।
वीडियो में मैं बोल रहा हूँ, बिल्कुल वही होगी।
वही होनी चाहिए कि जो हमारे किसान भाई हैं हम किसान भाई की तरफ़ से लड़ेंगे आपकी तरफ़ से लड़ेंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल सही बात है आपकी।
जी।
किसी भी किसान भाई की कमेंट आया है कि भैया आपने सर्विस ना दी, गरारी चेंज ना दी, हमारा रूटर ख़राब चल रहा है तो मेरी ज़िम्मेदारी है। एक बार किसान को काट लूँगा, दोबारा आ जाएगा किसान। तीन साल हो गए, तीन साल में तो अब तक साले ढेर लगा देते।
हाँ बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं आने का। क्योंकि हमने जो है और कंपनी के कई के हमने पहले जो है ऐड किए और तो उसमें हमें समस्या क्या आई, लोगों ने कहा कि भैया हमने आपके विश्वास पे रोटावेटर ख़रीदा और हमारी फलानी सील लीकेज होगी, हमारी साफ्ट में ये गड़बड़ होगी तो वो उनकी समय पे मतलब सर्विस नहीं दे पाई।
बिल्कुल बिल्कुल। उस कंडीशन में होता क्या है, उस कंडीशन में दो लोगों की कमी होती है, एक तो डीलर की, एक कंपनी की।
तो हमें बहुत बुराई आई इसमें। जी।
अगर डीलर अपनी जगह सही है और कंपनी उसे माल ना दे रही है, तब भी वो सर्विस नहीं दे पाएगा।
ठीक है।
डीलर गलत है, उसके पास माल रखा है, वो सर्विस नहीं दे रहा है, फिर भी गलत है।
जी जी
मेरे पास तो मैं खुद जाता हूँ, नहीं जाता हूँ, लड़का चला जाता है, उसे पैसे देता हूँ, सीधी बात है।
जी।
कंपनी ने पार्ट्स इतने रख दिए हैं कि अगर एक बार में किसी कारणवश दस रूटर में भी कंप्लेंट आया तो एक दिन में दस रूटर सही हो सकते हैं।
जी जी जी।
इतना पार्ट्स उपलब्ध है हमेशा।
मतलब आपकी जो ऑफ़िस साइड है उस पर है।
ऑफ़िस, बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल। तो इनकी कीमत का थोड़ा सा इशारा करेंगे आप क्या लगभग कितनी चल रही होगी आज की तारीख में?
नहीं, कीमत तो ऐसा है, हमारी घटती बढ़ती रहती है।
अच्छा मतलब घटती बढ़ जी।
अभी जैसे लोहा तेज हो गया तो कंपनी ने रेट बढ़ा दिया। हाँ तो कीमत तो किसान भाई फ़ोन पे पूछ सकते हैं, जो भी मुनासिब रेट होगा वही रेट लिया जाएगा, गलत रेट नहीं लिया जाएगा।
अच्छा अच्छा। जी जी जी। तो भाइयों, अगर आपको KSD रोटावेटर ख़रीदना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में भैया का नंबर डाल दूंगा और इसमें जो है कई मॉडल हैं, आप पूरी जानकारी लें और सब्सिडी लेने से पहले आप ये देख लें कि रोटावेटर पे जो है लेजर कटिंग है नहीं है। ये जो है इसमें लेजर कटिंग होती है, प्लेट में ही जो है इसका सारा कोड वगैरह जो भी है सीरियल नंबर डाल दिया जाता है, इसे लेजर कटिंग कहते हैं। वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। भैया आपने बहुत अच्छी जानकारी दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार किसान भाइयों, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार, बहुत बढ़िया।